Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Magadh ke laddu. अगर आपने कभी इन्हें ट्राई नहीं किया है तो एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अक्सर इसे गर्मियों में बना के खाया जाता है, बहुत टेस्टी बनते हैं। तो चलिए फिर बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए पैन के अंदर आधा छोटा चम्मच घी डाला है। थोड़ा सा मेल्ट होने के बाद मैंने इसमें डाले हैं फूल मखाने। फूल मखानों को अच्छे से मैंने दो से तीन मिनट सेक लिया है। तो फ्रेंड्स, इन्हें अच्छे से सेक लीजिएगा, ये बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से मैंने सेक के इन्हें निकाल लिया है प्लेट के अंदर। आप अच्छे से सेक के इसे प्लेट के अंदर निकाल लीजिएगा और ठंडा होने के लिए साइड में रख दीजिएगा। फिर सेम मैंने उसी पैन के अंदर डाला है तीन से चार छोटे चम्मच desi ghee. Desi ghee अच्छे से मेल्ट होने के बाद मैंने इसके अंदर डाली है बादाम। तो आधा छोटा बाउल भर के मैंने इसके अंदर बादाम डाली है। अच्छे से मैंने इन्हें भी घी के अंदर फ्राई कर लिया है। तो इस तरह से मैंने घी में इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करके निकाल लिया है। तो बादाम भी हमारी तैयार है। इस तरह से बादाम को भी मैंने निकाल के ठंडा होने के लिए रख दिया है। फिर सेम उसी पैन के अंदर डाली है मैंने किशमिश। किशमिश को भी अच्छे से मैंने घी के अंदर फ्राई कर लिया है। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही कीजिएगा, वरना किशमिश जलने का डर रहता है। ये फटाफट से हो जाती है। तो फूली फूली किशमिश हमारी तैयार है। इसे भी मैंने निकाल के रख दिया है साइड में। आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो फिर मैंने सेम उसी पैन के अंदर डाला है साबुत धनिया। इस laddu के अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो धनिया ही है। तो साबुत धनिया मैंने लिया है आधा छोटा बाउल भर के, वो इसके अंदर डाल दिया है। दो से तीन मिनट घी के अंदर अच्छे से मैंने इसे फ्राई कर लिया है लो फ्लेम पे। फिर सेम उसी पैन के अंदर मैंने डाला है दो बाउल भर के आटा, गेहूँ का आटा डाला है और अच्छे से मैंने इसे सेक लिया है। सात से आठ मिनट तक ब्राउन होने तक हमें अच्छे से इसे सेकना है। जल्दबाजी हमें इसमें नहीं करनी है। तो अच्छे से सेक लिया है। थोड़ा घी कम लगा था तो मैंने घी इसमें और डाल दिया है। तो लगभग मैंने इसे सात से आठ छोटे चम्मच घी डाला है और अच्छे से पका लिया है। इसे ब्राउन होने तक मैंने इसे पकाया है। तो आप इसका कलर देख सकते हैं, अच्छे से सेकिएगा। अच्छे से सिकाई इसकी होने के बाद आप इसका कलर देख सकते हैं, चेंज हो चुका है। तो मैंने तुरंत ही इसे प्लेट के अंदर इस तरह से निकाल दिया है। पैन के अंदर इसे नहीं छोड़िएगा, मैंने इसे निकाल के ठंडा होने के लिए साइड में रख दिया है। तो अब आटा भी तैयार है इधर सिका हुआ। फिर हमने जो बादाम फ्राई किए थे मिक्सर जार के अंदर डाल के एक बार मैंने इन्हें दरदरा पीस लिया है और बाउल में निकाल दिया है। और फिर जो फूल मखाने हमने सेक के रखे थे वो भी मैंने इस तरह से डाले हैं। मिक्सर जार के अंदर डाल के इन्हें भी मैंने इस तरह से थोड़ा दरदरा पीस लिया है। फिर मैंने इस तरह से इन्हें निकाल दिया है प्लेट के अंदर। फ्रेंड्स, फूल मखाने इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत टेस्टी laddu बनते हैं। तो फूल मखाने मैंने पीस के तैयार कर लिए हैं, वो भी निकाल दिए हैं। मिक्सर जार के अंदर मैंने डाला है साबुत धनिया जो हमने फ्राई किया था, वो भी अच्छे से मैंने डाल के पीस लिया है। तो बिल्कुल फाइन पाउडर हमें बना के तैयार कर लेना है।
इसे भी पीस के मैंने अच्छे से प्लेट में निकाल दिया है और रख दिया है मैंने इसे साइड में। गैस पे एक पैन रखी है और उसके अंदर डाला है मैंने गुड़। फ्रेंड्स, गुड़ मैंने इसके अंदर डाला है, आप चाहे तो चीनी डाल सकते हैं, पर गुड़ से बहुत टेस्टी बनता है तो गुड़ ही डालिएगा। गुड़ डालने के बाद मैंने बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाला है और अच्छे से इसे मेल्ट कर लिया है। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ मेल्ट ही करना है। तो इस तरह से मेल्ट हो चुका है और गैस की फ्लेम ऑफ करके मैंने इसे नीचे उतार लिया है। अब इसे हमें बिल्कुल भी ठंडा नहीं करना है, फटाफट से सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें डालने हैं। तो जो आटा हमने सेक के रखा था वो डाल दिया है, फूल मखाने डाले हैं, थोड़ा सा मैंने कोकोनट को इस तरह से क्रश करके रखा था वो डाला है और फिर धनिया डाला है जो हमने अभी पीस के रखा है वो डाल के अच्छे से मैंने इसे तैयार कर लिया है। और फिर हमें इसमें डालने हैं ड्राई फ्रूट्स, तो मैंने इसमें डाली है बादाम की कतरन और फिर तिजारा का दाना डाला है, खसखस सीड जिसे बोलते हैं, किशमिश डाली है और फिर मैंने गुलाब की पत्तियाँ इसमें ऐड की है, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा। और फिर मैंने खरबूजे के बीज डाले हैं, इलायची पाउडर डाला है। जो ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मैंने एक बार इस तरह से इसे चला दिया है। ये थोड़ा गर्म है तो चम्मच से ही चलाइएगा। थोड़ा सा बिल्कुल ठंडा होने के बाद इसे इस तरह से हाथ से मिक्स कीजिएगा। ज़्यादा ठंडा नहीं करना है वरना इसके laddu नहीं बनेंगे। तो ये काम हमें फटाफट करना है, इसमें जल्दबाजी ही रखनी है। तो इस तरह से मैंने फटाफट फटाफट laddu बांधे हैं। फ्रेंड्स, laddu बांधते समय आप थोड़ी जल्दबाजी दिखाइएगा, ठंडा होने के बाद laddu नहीं बनते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अच्छे से laddu बांध के मैंने तैयार कर लिए हैं। आपको छोटे या बड़े जैसे साइज़ में बांधना पसंद हो आप वैसे बांध सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सारे laddu बांध के तैयार कर लिए हैं। फ्रेंड्स, Magadh ke laddu बन के तैयार है। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.